नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी जो रियल हथेली है वो मेरे सामने आज विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, यहाँ पे आपका जो केतु का पर्वत है इसमें धीरे धीरे तीन लकीरें उभर कर आ रही हैं, जिन्हें बहुत लकी माना जाता है, बहुत अच्छा माना जाता है और जीवन के लिए कहीं ना कहीं ये शुभ संकेत माने गए हैं। इसका मतलब है जीवन के 36 ईयर से इनका प्रभाव जबरदस्त रूप में आपके जीवन पर पड़ेगा। और फिर आपका जो प्रारब्ध में किए गए पूर्व जन्म के जो कलेक्टिव कर्माज हैं उनका प्रभाव आपके जीवन पर सीधा-सीधा पड़ने वाला है, जिसके कारण जिस क्षेत्र में भी आप काम कर रहे होंगे उस क्षेत्र में आपको बहुत अच्छी नॉलेज रहने वाली है और उस नॉलेज के कारण बहुत अच्छा जो धन है वो आपको मिलने वाला है। दूसरी बात है कि इन रेखाओं के कारण अगर आपके कोई शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी चल रही हो तो वो निदान अवस्था में आने वाली है, उसका निदान हो जाएगा। धन और संपत्ति से अगर कोई समस्याएं चल रही हो तो उसमें विराम लग जाएंगी और आगे के लिए वो कठिनाइयां पैदा नहीं करेंगी। इसका मतलब है कि 36वें वर्ष से ऐसे योग बन रहे हैं कि जिसके कारण आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख बराबर मिलना शुरू हो जाएगा। ये आपकी हथेली का केतु के पर्वत पर बनी हुई लकीरें स्पष्ट रूप से कह रही है, जो अच्छा संकेत आपके जीवन काल के लिए दे रही है। फिर उसमें शुक्र का प्रभाव बहुत अच्छा पड़ रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके शुक्र में वर्टिकल रेखाएं स्पष्ट रूप से उभर रही है और आगे ये बढ़ रही है, मानी बड़ी-बड़ी होती हुई दिखाई दे रही है। इसका मतलब है कि कार्य के प्रति जुझारूपन बढ़ेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं, और ये चीज आपको सफलता का एक रास्ता देगी।
दूसरी बात, जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगा, आपका अनुभव बढ़ेगा, आप जिस भी क्षेत्र में कार्य कर रहे हो उसमें आपको प्रमोशन मिलेगा, चाहे वो अपना काम हो, चाहे वो जो है नौकरी या इत्यादि चीजों का काम हो। एक चीज शुक्र के कारण और दिखाई दे रही है जीवन में, ये अभी से भी कुछ चीजें लागू हैं, घूमने फिरने का बड़ा शौक रहने वाला है, बहुत शौकिया रहेंगे। दूसरी बात है, शुक्र आपका शानदार है तो अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीजें ज्यादा रहने वाली हैं। नई चीजों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हो या मार्केट में नई प्रकार की चीजें हो। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज्यादा रुझान रहेगा, ठीक है ना, आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। आगे चलकर आपकी जो पर्सनालिटी है वो भी खुलकर उभरेगी और जिस प्रकार की चीजें चल रही है, चाहे वो संघर्ष के मामले में हो, स्वास्थ्य के मामले में हो, मानसिक या शारीरिक, या जो जिसको हम कहते हैं कि स्त्री कारक ग्रह है ये, शादी इत्यादि के मामले में हो, बच्चों के मामले में हो, कुटुंब के मामले हो, अगर उसमें कोई द्वंद्व चल रहा हो, परेशानी चल रही हो, तो आगे चलकर 36 ईयर में इसका पूरी तरह से निदान दिखाई दे रहा है। इन चीजों से उभर कर आप आगे बढ़ जाएंगे, बहुत आगे बढ़ जाएंगे। ये चीजें दिख रही है, ये अच्छे संकेत आपके जीवन के लिए यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे ये आपका कर्म और भाग्य स्थान है शनि। इसमें जो फिंगर है ये यहाँ तक ठीक है, लेकिन अंत में ये बहुत ज्यादा झुक रही है और रिंग फिंगर की तरफ झुकती हुई पूरी दिखाई दे रही है। इसका मतलब है, देखिएगा ये बात तो सत्य है, आपके जीवन में बहुत ज्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही आपको चीजों में सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी बहुत ज्यादा करना पड़ सकता है, इस बात की संभावना हमेशा बनी रहेगी और ये नेचुरल है। दूसरी बात, अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जो ये गैप दिखाई दे रहा है ये स्पष्ट बता रहा है, जब भी आपकी जन्म कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका प्रभाव गहरा और लंबा आपके जीवन पर पड़ेगा। कितना पड़ेगा ये डिपेंड करता है आपके कर्माज किस प्रकार से है। ये इन चीजों को हमेशा बनाए रखेगा, ये इस बात की ओर इशारा कर रहा है।
तीसरी बात अगर आप देखेंगे, आपकी जो इंडेक्स की फिंगर है और जो मिडिल की फिंगर है, इसकी जो तीसरा पोरवा है, इसमें भी अच्छा खासा छिद्र दिखाई दे रहा है। तो जीवन काल के 35 ईयर तक धन के मामले में तीन चार चीजें हैं, इनमें से एक दो चीज बनी रहेंगी, ये करेक्ट दिखाई दे रहा है। या तो खर्चीला स्वभाव बहुत ज्यादा रहेगा, या धन के मामले में संघर्ष रहेगा, या धन के महत्व को नहीं समझ पाएंगे। लेकिन इन तीन चीजों में एक या दो चीजें आपके जीवन के पैंतीसवें वर्ष तक निश्चित रूप से रहने वाला है, ये चीज स्पष्ट दिखाई दे रही है। अब अगर हम बात करें आपकी इस उंगली की, ये पूरी तरह से झुक रखी है इसकी तरफ। यश पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए, उसका फैलाव हो जाए, इसकी इच्छा बढ़िया रहेगी, ये अच्छी चीज है। यहाँ पे बृहस्पति की उंगली से बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी है, तो कहीं ना कहीं चीजों में रिस्क लेने की ताकत रहेगी, जोखिम उठाने की ताकत रहेगी और इसमें कहीं कोई नुकसान हो भी जाए तो गिरकर पुनः उठने की ताकत भी रहेगी, जिसको हम हिम्मती स्वभाव कहते हैं। ये आपके जीवन पर बना रहेगा। बुध की उंगली अगर हम देखते हैं तो आप देखिए इस प्रकार से जा रही है, यानी झुकाव है इसका। किसकी तरफ झुकाव है? आपकी रिंग फिंगर की तरफ। रिंग फिंगर क्या है? आपके सूर्य ग्रह से शासित उंगली है और ये सबसे छोटी उंगली लिटिल फिंगर किसकी तरफ है? कनिष्ठिका, बुध ग्रह। बुध क्या है? वाणी, आपकी त्वचा, पैकेजिंग का मालिक, ठीक है ना, और आपका कहीं ना कहीं स्वास्थ्य। सूर्य क्या है? आपका तेज, आपका यश, आपकी समृद्धि, आपका धन, आपके अंदर भोजन पचाने की ताकत, आपका पिता का कारक, आपका सरकार का कारक, आपका दवाइयों का कारक सूर्य है। और इसका सूर्य की तरफ झुकना क्या बताता है? धन कमाने की इच्छा को, जो प्रबल रहने वाली है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है। तो क्या-क्या कमियां दिखाई दे रही है कि मनी मैनेजमेंट में जीवन में कमी रहेगी, धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में स्पष्ट तौर पे कमियों को दिखा रही है। और इन चीजों में कभी भी बहुत ज्यादा कमी नहीं रहनी चाहिए, ये जीवन में संघर्ष और उतार चढ़ाव देती है। तो नेचुरल तरीके से इन कमियों को पूरा करने के लिए क्या करेंगे? यहां तक नाखून बढ़ाएंगे और जब यहां तक नाखून बढ़ जाए तो आपके हथेली में क्या बनेगा? बुधादित्य राजयोग का निर्माण हो जाएगा। और उसका फायदा आप किस प्रकार से ले सकते हैं? कुछ उपाय करके।
और अपना फोकस बढ़ा के अगर जाना चाहते हैं, देखिएगा फिर बुध ये बृहस्पति यहाँ पे मजबूत हो जाएगा। और अगर आप सरकारी क्षेत्र या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने की इच्छा रख रहे हैं तो अपनी मेहनत को बढ़ा दीजिएगा, जबरदस्त मेहनत करिएगा, रात दिन एक करिएगा, मन को एकाग्र रखिएगा और यहाँ तक इसको बढ़ा दीजिएगा और सूर्य उपासना करना शुरू कर लीजिएगा। किन क्षेत्रों में सफलता मिलेगी? शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है और वाणिज्य का क्षेत्र है तथा कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में अच्छी सफलता है, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत, परिश्रम करने के बाद ही और थोड़ा समय भी ज़्यादा लगेगा, तब जाके इन चीज़ों में अच्छी सफलता दिखाई दे रही है। लेकिन हिम्मत नहीं हारनी होगी। अगर एक परसेंट आप सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्रों में कार्य नहीं कर पाए तो फिर क्या आपके क्षेत्र में फिर व्यापार बहुत अच्छा है, ठीक है ना। फिर आपको कहीं ना कहीं व्यापार की तरफ जाना चाहिए, ये आपकी हथेली कह रही है। लेकिन यहाँ पे आपका शुक्र क्या कह रहा है कि जीवन काल के इकतालीसवें वर्ष तक व्यापार न करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। क्यों, क्या बता रहा है ये? आपकी बुद्धिमत्ता को बता रहा है, आप बहुत ज्यादा बुद्धिमान हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जीवन काल के 41 ईयर तक संघर्ष को दिखा रहा है। अगर आपने जल्दबाजी में, भावनाओं में आकर, उतावलेपन में बड़े निर्णय ले लिए तो धन हानि होगी। अगर आप इकतालीसवें वर्ष से पहले व्यापार करने की सोच रहे हैं तो बड़ा सोच समझ कर करें। उतावलापन, जल्दबाजी और भावनाओं के बस में लिया गया निर्णय व्यवसाय में नुकसान देगा। और व्यवसाय करते भी हैं तो पार्टनरशिप में कार्य न करें। और एक बात का ध्यान रखिएगा, शुक्र के कारण खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति 36, 38, 41, 42 और 45 से चीजें अच्छी दिखाई दे रही। इन वर्षों में आपका कहीं ना कहीं ये गोल्डन पीरियड आपके लिए है, ठीक है ना। और बयालीसवें वर्ष की आयु के बाद से तो बहुत अच्छा दिख रहा है, बुढ़ापा बहुत अच्छा रहेगा, मानी छप्पन वर्ष की आयु के बाद भी बहुत अच्छा समय दिखाई दे रहा है। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना बढ़ जाएगी। तो इसके लिए क्या करें, योगा है, प्राणायाम है, आप जरूर करें तो आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। एक चीज बहुत अच्छी उभर रही है, अगर आप देखेंगे तो इस प्रकार से ये रेखा उभरती हुई दिखाई दे रही है, अभी स्पष्ट नहीं हुई है।
कम से कम साढ़े तीन से चार वर्ष इसको लगेंगे, ठीक है ना। तब तक मैं एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, जिससे इसका जो डेवलपमेंट हो वो जल्दी हो जाए। ये रेखाएं जैसे ही स्पष्ट तौर पे उभरेंगी उस टाइम अपना बता देंगे कि किस प्रकार से फल देना है। फिर भी भाग्यशाली बहुत अच्छे हैं आप। जीवन में इन लकीरों की वजह से आपका कोई काम नहीं रुकेगा, ठीक है ना। कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं हो जाएंगी, आपका काम चल जाएगा। ये स्थिति यहाँ पे दिखा रहा है। दूसरी बात, ये जैसे जैसे प्रबल होंगी इसका फायदा ये मिलेगा कि आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलेगा और जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, इसको आप अनुभव करेंगे। दूसरा, जैसे जैसे ये डेवलप होंगी आप में अच्छी प्रतिभा और तीव्र बुद्धि अंकुरित होगी। आपके अंदर सोचने और समझने की जो ताकत है वो विस्तार रूप लेगी और ऐसा भी व्यक्तित्व निखर कर आपका आएगा कि जीवन काल में एक बार यदि कोई डिसीजन ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और इन लकीरों के कारण आपका जो व्यक्तित्व है वो अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली भी रहेगा, ये स्पष्ट तरीके से बता रही है। एक चीज और ये रेखा बता रही है, आपके जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत जिनसे शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, आपके शरीर के जो नौ द्वार हैं उसमें से जो आठ चक्र हैं, आपके शरीर की जो पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, इनके अनुसार अगर आप हनुमान महाराज जी के समर्पण हो जाएं, उनके चरणों में चले जाएं, उनकी उपासना नियमित रूप से करें, मन से करें, यकीन मानिएगा जीवन में सभी प्रकार की जो व्याधियां हैं, परेशानियां हैं, उनसे आपको पूरी तरह से ये मुक्ति दिला देंगे, आपके जीवन को बहुत श्रेष्ठ अवस्था में लेके खड़े करेंगे। लेकिन ये दिव्यता, ये भव्यता कितनी मिलेगी, ये डिपेंड करेगा कि आपके भगवान हनुमान जी के प्रति समर्पण किस प्रकार का है, ये आपके उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है ना। यहाँ पे अगर हम देखें हृदय रेखा इस तरह से है, आपकी इसमें मिल रही है, इसके गुण आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये आगे जाके बता रही है कि चाहे आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, समाज में अच्छा जीवन व्यतीत करेंगे। लेकिन यहाँ मंगल से एक रेखा ये और एक रेखा यहाँ पे मिल रही है, तो मंगल के गुण आने से व्यक्ति थोड़ा मांगलिक होता है।
तो ऐसे लोगों की शादी थोड़ा लेट होती है। अगर शादी हो चुकी हो तो दाम्पत्य जीवन का जो वास्तविक सुख है, चरम सुख का भोग है, उसमें कहीं ना कहीं परिस्थितियाँ खड़ी होती हैं। तो इसके लिए भी आपको हनुमान जी की पूजा नियमित करनी है, तो इस दोष से आप मुक्ति हो जाएंगे, ये दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क की रेखा अंत में दो भागों में व्यतीत है और मस्तिष्क रेखा बहुत अच्छी है। आगे चलकर आप कई क्षेत्रों से धनोपार्जन करने का, अर्थोपार्जन करने का प्रयास भी करेंगे, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। यहाँ पे इस रेखा को देखें तो पूरी तरह से पीछे की ओर झुक रही है, बहुत सुंदर। परिवार या कुटुंब के प्रति समर्पण की भावना आगे जाके आपके बहुत अच्छी स्थिति में आएगी। और यहाँ पे जाके इस प्रकार से ये चिन्ह बन रहे हैं मछली के। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, धर्म में, अध्यात्म में बहुत अच्छी रुचि बढ़ेगी और इसका लाभ भी आपको प्राप्त होगा। अब यहाँ पे अगर आप देखें इस प्रकार से भी सीधा सीधा जो है चिन्ह बनते हुए स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है, जो यात्राओं को दिखा रहा है, जो धन की स्थिति को आगे जाके बहुत अच्छे रूप में उभार रहे हैं, ये इस चीज को दिखा रहा है। ये आपकी कल्पना शक्ति को बता रही है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी कल्पना की ताकत बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और इसका लाभ भी होगा। करियर और धन की रेखा अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये अच्छे रूप में नहीं है। तो अभी का अगर हम बात करें तो करियर और धन का रेखा के कारण जो करियर में धन में बिल्कुल स्टेबिलिटी आनी चाहिए थी, उसकी कमी दिखाई दे रही है, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया करनी, ये चीजें ठीक होंगी। आगे जाके ऐसी स्थिति आ सकती है कि विदेशों से भी धन की प्राप्ति हो सकती है, ये चीजें अच्छी दिखाई दे रही हैं। एक चीज बहुत खराब आपकी हथेली में है, इसका उपाय करना बहुत जरूरी है। देखिएगा, अभी से आपकी हथेली में एक मकड़ जाला बन रखा है रेखाओं का, जिसे शुभ नहीं माना जाता है हस्तरेखा शास्त्र के अनुसार। अगर हथेली में इस प्रकार की लकीरें हों तो ये नेगेटिव ऊर्जा का कारक होती हैं और इसका सबसे पहला प्रभाव पड़ता है आपके मन पर और आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन में उलझन की स्थितियां आती हैं, दुविधा में व्यक्ति रहता है, ज्यादातर व्यक्ति कंफ्यूजन में आ जाता है और जो उसकी निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण होने बैठ जाती है। व्यक्ति अपने जीवन काल में सही से निर्णय नहीं ले पाता है। दूसरा, इसका असर आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है।
आप आर्थिक रूप से बीमारों अवस्था में आ जाते हैं। और तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पर, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती हैं। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी सेहत पे, चाहे वो शारीरिक हो चाहे वो मानसिक हो, ये उसमें विकार देने की कोशिश करते हैं। पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है आपका डेवलपमेंट पे और प्रोग्रेस पे। जो आपका सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था, उस स्तर को ये माइनस की तरफ, नीचे की तरफ धकेलती है और तीव्र रूप में। मानी आपके जीवन के जो मुख्य आयाम है, जो नींव है, उस नींव के जड़ों को ये हिला लेती है और अंदर से व्यक्ति को खोखला कर देती है। इसको ठीक करने के लिए एक वनस्पति स्नान मैं आपको दे रहा हूँ और वनस्पति स्नान के साथ साथ दिव्य सूर्य क्रिया और दिव्य योग ध्यान क्रिया भी दे रहा हूँ। बहुत सरल हैं ये चीजें, जरूर करें, आपको लाभ होगा। शुक्र की हमने पहले ही बात कर ली है। अगर हम निम्न मंगल देखें और उच्च मंगल देखें तो पराक्रम वास्तव में बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। आपका बृहस्पति अच्छे लेवल में यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में अगर बहुत अच्छी मेहनत करते हैं, थोड़ा समय तो लगेगा, लेकिन कामयाबी आपको बहुत अच्छी मिलेगी, जिसके कारण आपका सम्मान बढ़ेगा और इसके कारण चाहे सांसारिक सुख हो चाहे पारिवारिक सुख हो, उसमें अच्छी वृद्धि होगी और इसका लाभ आपको प्राप्त होगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं इस प्रकार के चिन्ह स्पष्ट रूप से बन रहे हैं। ये बता रहा है कि रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आपका आकर्षण बढ़ेगा, इसकी नॉलेज भी आपको खूब अच्छी होगी। आगे चलकर आपके शत्रु कभी भी आपको परास्त नहीं कर पाएँगे, इसका लाभ बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे अगर हम देखते हैं इस प्रकार से जो है चीजें बन रही हैं। सूर्य क्रिया करने से ये चीजें स्पष्ट आ जाएँगी, जिसके कारण कहीं ना कहीं जीवन में खूब धन कमाएँगे, बड़ी प्रसिद्धि कमाएँगे और अचल संपत्ति का भी लाभ आपको खूब होगा। ये इस प्रकार से भी चिन्हों को बना रहे हैं, तो इसका बड़ा लाभ दिखाई दे रहा है जीवन काल में। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे इस प्रकार से ऊपर की ओर जाती हुई लकीरें हैं, जो बुद्ध पर्वत पे है तो बड़ा अच्छा है, सेवा भाव बहुत अच्छा रहेगा, कम्युनिकेशन स्किल्स शानदार रहने वाली है।
और व्यापारिक गुण, व्यापारिक माइंड बहुत अच्छा रहेगा, तो वाणी की ताकत भी बहुत अच्छी रहेगी और इसका लाभ आपको जबरदस्त प्राप्त होगा। बुढ़ापे के अंतिम क्षण तक अपने हाथ का पैसा रहेगा, इसका लाभ होगा। लेकिन यहाँ पे गैप है तो खर्चीला स्वभाव बहुत ज़्यादा रह सकता है, जिससे बुढ़ापे में धन का संघर्ष भी रह सकता है, इसकी संभावना भी है। चंद्रमा की बात करें, चंद्रमा अभी पूरी तरह से बैलेंस नहीं है, तो कभी-कभी इसकी वजह से मन गड़बड़ रह सकता है, मानसिक परेशानी रह सकती है, थोड़ा भावुक ज़्यादा हो सकते हैं या इमोशनली थोड़ा परेशान रह सकते हैं। थोड़ा अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखें, पेट का ध्यान रखें, तो चीज़ें बेहतर रहेंगी। अब देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।